बड़ों को प्रणाम, बच्चों को प्यार, आप सबको नमस्कार। जय हिंद साथियों, मैं आर के नायक आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं Indian Polity की इस बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज में। आज साथियों हम जो जानकारी लेने वाले हैं काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी होगी साथियों आपके लिए, संविधान सभा की मांग 1940। इससे पहले साथियों आशा करता हूं Indian Polity से संबंधित ये जो आप पीपीटी देख पा रहे हो इसका पीडीएफ डाउनलोड कर लिया होगा और इसका रिवीजन भी आप जरूर कर रहे होंगे। तो आशा करता हूँ साथियों इससे पहले की जितनी भी वीडियो बनाई गई है उन वीडियो को आपने प्लेलिस्ट में जाकर देख लिया होगा। अगर नहीं देखा है साथियों वहां से जरूर देख लीजिए, पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि Indian Polity अगर आपका सिलेबस, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और अगर आपके सिलेबस में Indian Polity यानी भारतीय संविधान है तो साथियों आज की ये क्लास आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाली है। तो साथियों सबसे पहले आपको Indian Polity से संबंधित जो महत्वपूर्ण स्टडी मटेरियल कौन-कौन सी पुस्तक आप पढ़ सकते हो या फिर किस-किस पुस्तक का सहारा लेकर के हमने क्या है, ये आपके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण और कंप्लीट जो वीडियो है Indian Polity से संबंधित जो बनाने जा रहे हैं हम, इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा। पीपीटी जो आप यहाँ पर देख पा रहे हो स्क्रीन पर, इसका जैसे ही पीडीएफ मिलता है तो आपको क्या करना है साथियों, साथ ही साथ जो जो वीडियो बन रहे हैं उन वीडियो को देखते हुए आपको क्या करना है, रिवीजन करते रहना है। बाकी साथियों यहाँ पर जो पुस्तकें आप देख पा रहे हो, चाहे Indian polity, history, economy, geography और साइंस, मैथ, रीजनिंग, सभी प्रकार की जितने भी आपके नॉर्मल जो जीएस के पेपर में पूछे जा सकते हैं सभी पुस्तकें यहाँ पर आपको मिल जाएगी। उनका पीडीएफ भी, जो पुस्तक आप यहाँ पर देख रहे हो इनका पीडीएफ डाउनलोड करके रिवीजन जरूर करते रहिएगा। तो साथियों सबसे पहले आज हम जो जानकारी लेने वाले हैं वो है आपका यहाँ पर भारतीय संविधान से संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक, और टॉपिक है साथियों संविधान सभा की मांग 1940। अब साथियों एग्जाम की दृष्टि से संविधान सभा की मांग से संबंधित क्वेश्चन किस टाइप से पूछे जा सकते हैं वो यहाँ पर हम देख लेते हैं। सबसे पहले साथियों 1940 में पंडित नेहरू ने इस मांग को मूर्त रूप प्रदान किया और उन्हीं के प्रयास से सबसे पहले साथियों 1940 में संविधान सभा की मांग को मूर्त रूप प्रदान करने वाले कौन थे व्यक्ति साथियों, तो ये है आपके पंडित नेहरू। उसके बाद में साथियों इन्हीं के प्रयासों से क्या होता है, कांग्रेस ने घोषणा की कि यदि भारत को आत्मनिर्णय का अवसर मिलता है, यानी अपना निर्णय लेने का अगर अवसर मिलता है तो हम सभी क्या करेंगे, सभी भारतीय जितने भी हैं जिनके विचारों को रखने के लिए, उन विचारों के लिए क्या करेंगे, हम लोगों की एक प्रतिनिधि सभा बुलाएंगे या फिर बुलाई जाएगी, जो क्या करेगी, सर्व सहमत से, यानी वो क्या करेंगे, सभी एक सहमति के साथ में संविधान का निर्माण करेगी। अब इस प्रकार के क्या है, संविधान सभा की बात यहाँ पर चल रही है। तो यहाँ पर संविधान सभा ऐसा नहीं है कि वहीं पे जितने लोग थे उन्हीं ने निर्णय ले लिया। उन्होंने ये कहा कि अगर भारत को अपना संविधान बनाने का या आत्मनिर्णय का मौका अगर मिलता है, अवसर मिलता है, तो वो क्या करेंगे, भारत के सभी विचारों के लोग, जिसके भी विचार जैसे भी है, चाहे वो अपने विचार किसी भी तरह से पक्ष में रखे चाहे विपक्ष में रखे, लेकिन उन सभी को मौका मिलेगा। और उनके लिए क्या बुलाई जाएगी, प्रतिनिधि सभा बुलाई जाएगी, जो क्या करेगी साथियों, सर्वसम्मत से क्या करेगी, संविधान का निर्माण करेगी। अब साथियों संविधान निर्माण की यहाँ पर प्रक्रिया जो हम समझ रहे हैं ये बहुत ही महत्वपूर्ण आपके लिए संविधान से संबंधित यानी Indian Polity से संबंधित। वर्ष 1940 में क्या होता है साथियों, मुस्लिम लीग है उसने अलग देश की मांग सबके सामने रख दी। अब साथियों होता क्या है, यहाँ तक तो मुस्लिम लीग है वो अपनी मतलब अपने ही मन के अंदर ही गा रही थी कि हमें अलग देश बनाना है, पाकिस्तान बनाना है, ये करना है, मतलब वो अंदर ही अंदर घुट रहे थे। लेकिन यहाँ पर क्या है, 1940 में उन्होंने सबको ओपनली बता दिया कि भाई हम पाकिस्तान की अलग मांग कर रहे हैं और ये हमारी जायज मांग है। तो उसके बाद क्या होता है साथियों, मांग रखने के बाद लेकिन फिर भी वह संविधान सभा की मांग के लिए राजी हो गई। मतलब उन्होंने अलग पाकिस्तान की मांग की, लेकिन सबसे अच्छी बात क्या रही, उन्होंने इस चीज के लिए अपना राजीनामा या फिर अपनी सहमति दर्ज करा दी कि भाई ठीक है, आप संविधान सभा बनाइए और संविधान बनाना प्रारंभ कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हमें तो पाकिस्तान चाहिए अलग से। तो अब क्या होता है साथियों, यहाँ पर वर्ष 1940 में अगस्त प्रस्ताव में ब्रिटिश सरकार ने भी क्या किया साथियों, यहाँ पर संविधान सभा की मांग को पहली बार आधिकारिक रूप से क्या है साथियों, मान लिया, लेकिन इसकी स्वीकृति अप्रत्यक्ष तथा कुछ विशेष शर्तों के साथ थी। अब साथियों उन्होंने क्या किया, हम मान रहे हैं ये सब चीजें जो आप बता रहे हो वो, लेकिन इसकी जो स्वीकृति है वो एक तो अप्रत्यक्ष है और साथ ही उस पर कुछ प्रतिबंध लगा दिए या कुछ शर्तें लगा दी या कुछ शर्तों के साथ में कि भाई हम आपका इतना कहना मान लेंगे, या मतलब इस प्रकार की वहां पर सहमति दर्ज हो गई। कहाँ पर हुई साथियों, ये ये है आपकी पहली बार जो आधिकारिक रूप से किसने दिया है, ये ब्रिटिश सरकार ने। तो इसका मतलब है यहाँ तक जो संविधान सभा की ये जो मांग है काफी महत्वपूर्ण अपने रोल में आ चुकी है। यहाँ पर आता है साथियों क्रिप्स मिशन 1942। अब साथियों द्वितीय विश्व युद्ध होता है इसी दौरान 1942। अब साथियों हिस्ट्री में मैंने आपको पढ़ाया है कि प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था और द्वितीय विश्व युद्ध कब हुआ था। अब साथियों अगर आपको याद है तो डेट वाइज आप कमेंट करके जरूर बताइए मुझे कि द्वितीय विश्व युद्ध कब प्रारंभ हुआ था और समाप्त कब हुआ था। तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में क्या होता है साथियों, मार्च 1942 में ब्रिटिश सरकार ने प्रस्तावों की घोषणा के रूप में क्या किया साथियों, यहाँ पर घोषणा के प्रारूप के साथ कैबिनेट मंत्री स्टेफोर्ड क्रिप्स को भारत भेजा, जिसे क्या कहते हैं साथियों, क्रिप्स मिशन। इसी प्रस्ताव के कुछ प्रमुख बिंदु देख लेते हैं जो कि आपके लिए एग्जाम की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण साबित होंगे। तो यहाँ पर है साथियों, भारतीय संविधान का निर्माण भारतीयों द्वारा निर्वाचित जो संविधान सभा है वही करेगी। यानी ब्रिटिश सरकार ने ये स्पष्ट कह दिया कि भारत के जो लोग हैं वही और उसकी जो संविधान सभा है उसी के द्वारा संविधान बनाया जाएगा। और वो उस समय क्या है साथियों, भारतीयों को ऐसा समझ रहे थे कि भारत इतना विशाल है, इतने राज्यों में, इतने रजवाड़ों में बंटा हुआ है, अलग-अलग सभ्यता, कल्चर, तो ये भारत कभी भी एक इस प्रकार से नहीं बन सकता अखंड भारत। और इसके जितने अलग-अलग राज्य हैं, अलग-अलग रियासतें हैं, ये सब अलग-अलग रहेंगे। इसलिए संविधान इन्हीं को बनाने दो ताकि ये जाने और इनका काम जाने। तो ये उन्होंने क्या किया, सोचा कि ठीक है भारतीय इस काबिल नहीं है कि संविधान बना सके, लेकिन साथियों जैसे जैसे उन्होंने संविधान बनाया, आज आप देख रहे होंगे कि विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान भारत का है। और उससे भी अच्छी बात यह है कि भारत का जो संविधान है उसमें अभी तक किसी भी प्रकार का मतलब इस प्रकार का डिसीजन नहीं हुआ है कि जो देखने में दुनिया की नज़र में गलत हो। कहीं कहीं देखते हैं साथियों संविधान का उल्लंघन होता है तो वहाँ पर देश में क्या है, सैन्य तंत्र हो जाता है, कभी कहीं कुछ और हो जाता है। तो इस तरह की घटनाएं भारत में नहीं देखने को मिली है। और जब से संविधान लागू हुआ तब से लेकर अब तक संविधान के प्रति जितने भी भारतीय हैं उन सब का सम्मान वही है संविधान के प्रति जो उस समय था, आज भी वही है। और उसके बाद में साथियों यहाँ पर देख लेते हैं हम कि संविधान सभा जो है उसने क्या किया साथियों, यहाँ पर संविधान के निर्माण की जो प्रक्रिया चल रही है इसी में हम आगे थोड़ी सी जानकारी लेते हैं। वो है संविधान भारत को डोमिनियन स्टेटस और क्या है साथियों यहाँ पर ब्रिटिश राष्ट्रकुल में बराबरी की भागीदारी देगा। अब साथियों ये इस तरह से एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रावधान। ब्रिटिश राष्ट्रकुल क्या था साथियों यहाँ पर आप देख पा रहे हो, और इसकी पीडीएफ जो मिलेगी उसमें भी आपको रिवीजन करने के लिए मिल जाएगा। तो डोमिनियन जो स्टेटस है ब्रिटिश राजतंत्र के अधीन ब्रिटिश साम्राज्य में शामिल किए गए देश, जिसमें कौन कौन शामिल है साथियों, यहाँ पर कनाडा सर्वप्रथम, उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे ऑस्ट्रेलिया है, न्यूजीलैंड है, न्यूफाउंडलैंड है और उसके बाद दक्षिणी अफ्रीका और आयरिश फ्री स्टेट एवं बाद में भारत, पाकिस्तान एवं श्रीलंका को भी दिया गया। ये उस समय ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन स्वायत्त संपन्न देश थे। तो ये साथियों इनसे संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। अब इसी में साथियों फिर से क्या है, जो 1940 में मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान की अलग मांग की थी और इससे संबंधित ये एक महत्वपूर्ण जानकारी है। अब साथियों यहाँ पर सबसे पहले हम देख लेते हैं कि सभी देशी रियासतें, जितनी भी रियासतें थी उन रियासतों और प्रांतों को मिलाकर एक संघ का निर्माण किया जाएगा। ये किसके विचार थे? संविधान सभा के। यहाँ पर संविधान सभा ने बोला कि भारत की जितनी भी रियासतें हैं, जितने भी प्रांत हैं, उन सबको मिलाकर एक संघ का निर्माण किया जाएगा और इनमें से किसी भी रियासत और प्रांत को अलग होने का कभी भी जिंदगी में कोई अधिकार नहीं है। इसी वजह से साथियों अमेरिका के जितने भी राज्य हैं उनमें से वो अलग हो सकते हैं अमेरिका से, लेकिन भारत में कोई भी राज्य चाहकर भी भारत से अलग नहीं हो सकता। तो साथियों आशा करता हूँ जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो साथियों अपने दूसरे भाई बहन जो भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, उन तक इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। और अगर आपके मन में किसी भी प्रकार का कोई डाउट है पीडीएफ डाउनलोड करने से संबंधित या फिर इस प्रकार की जो polity की वीडियो श्रृंखला चल रही है इसी प्रकार की अगर आप दूसरे किसी भी सब्जेक्ट की चाहते हो इसके बाद, तब वो भी कमेंट में लिख सकते हो। और एमसीक्यूज का भी साथियों आपको पीडीएफ मिल जाएगा रिवीजन करने के लिए। तो साथियों मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए जोश नई उम्मीद के साथ। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।